तो क्वेश्चन नंबर 2 ये है कि एक कॉमन पॉइंट से दो चार्ज कंडक्टिंग बॉल्स, ठीक, इनको हमने क्या कर रखा है, इनके ऊपर चार्ज बराबर है, इनका मास भी बराबर है, इनको हमने कॉमन पॉइंट से सस्पेंड कर रखा है, ठीक, और उनकी दूरी a बराबर 10 सेंटीमीटर दे रखी है and it is given that it is much less than L, ठीक, तो L इस थ्रेड की लंबाई है। दोनों के ऊपर इक्वल चार्ज दे रखा है, दोनों आइडेंटिकल बॉल्स हैं। फिर बोला गया है one of the balls is discharged, how will the balls behave after this, ठीक। तो पहले हम बात कर लें कि इनिशियली जब ये इक्विलिब्रियम में थी तो क्योंकि ए बहुत छोटा है तो यह एंगल थीटा भी बहुत छोटा होगा। एक किसी पर्टिकुलर बॉल का अगर बनाया BD तो उसके ऊपर लगने वाले फोर्सेस एक mg होगा, एक टेंशन होगा और एक KQ square by इनकी दूरी a square के बराबर होगा। इक्विलिब्रियम में ये एंगल थीटा है, इक्विलिब्रियम में दोनों बॉल्स हैं, तो T cos theta will be equal to mg और T sin theta इस डायरेक्शन में इक्विलिब्रियम बराबर KQ square by A square के हो जाएगा, ठीक। दोनों को डिवाइड कर दें, we will have tan theta is equal to KQ square by A square mg, ठीक। अब बोला हुआ है कि A बहुत छोटा है एज कंपेयर टू L, उनकी दूरी बहुत कम है, तो ये एंगल थीटा भी छोटा होगा और स्मॉल एंगल थीटा के लिए for small theta tan theta is nearly equal to sin theta. This is the approximation which we can do. और इस ट्रायंगल में sin theta कितना हो गया? Tan theta को हमने क्या बोल दिया, हमने sin theta के बराबर बोल दिया अप्रोक्सीमेटली। और इस ट्रायंगल में sin theta कितना हो गया? sin theta बराबर a by 2, ये दूरी a by 2 upon L हो जाएगी, ठीक। इस इक्वेशन को अगर सिंप्लीफाई करें, will have a cube बराबर के क्यू स्क्वायर यहां से आ जाएगा इंटू 2L, ये लेंथ यहां से, ये 2L यहां आ जाएगा, ए क्यूब यहां आ जाएगा, अपॉन mg के बराबर हो जाएगा। तो इनिशियली इस पोजीशन में वो इक्विलिब्रियम में रहा होगा, ठीक। अब एक बॉल अगर डिस्चार्ज हो गई तो इनके बीच में जो लगने वाला इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सिव फोर्स है वो कैंसिल हो जाएगा। दोनों बॉल क्या करेंगी, एक दूसरे के टुवर्ड्स मूव करना स्टार्ट करेंगे, ठीक। जो पहले रिपल्सिव फोर्स लग रहा था वो लगना अब खत्म हो जाएगा, दोनों बॉल्स एक दूसरे की तरफ मूव करना स्टार्ट करेंगे और बॉटम मोस्ट पॉइंट पे आके मिल जाएंगे।
और क्योंकि दोनों बॉल्स कंडक्टर हैं और इक्वल शेप की हैं, तो जो एक बॉल के ऊपर चार्ज था Q, वो क्या हो जाएगा, आधा चार्ज Q/2 उस पर आ जाएगा, आधा चार्ज Q/2 उस पर आ जाएगा। दोनों चार्जेस आपस में फिर से रिपेल करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक। लेकिन अब उनके ऊपर चार्ज जो है पहले के कंपैरिजन में Q/2 हो गया है। तो अब पूछा हुआ है कि नई इक्विलिब्रियम पोजीशन कहां पे आएगी, तो मान लिया जाए कि नई इक्विलिब्रियम पोजीशन B पे आएगी। करने की रिक्वायरमेंट नहीं, जैसे हमने पहले किया था वैसे सब कुछ रहेगा, बस चार्जेस को Q/2 कर देंगे और A को B बोल देंगे। तो नई इक्विलिब्रियम पोजीशन अगर B पे आएगी तो B cube will be equal to K, Q की जगह पे Q/2 का होल स्क्वायर, लेंथ 12 वही है, दोनों के मासेस अभी भी वही हैं, ठीक। अगर हमें B निकालना है तो इसको हम इससे डिवाइड कर दें, B divided by A cube should be equal to कितना, 1/4, Q/2 का होल स्क्वायर 1/4 जाएगा, तो B बराबर कितना हो जाएगा, B बराबर हो जाएगा A 4 की पावर 1/3, ठीक। This will be the new equilibrium separation between the two charges, ठीक। ये जो रिलेशनशिप है, ये वाली रिलेशनशिप, इसके ऊपर कई बार बहुत फ्रिक्वेंटली क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना। तो हमें मालूम होना चाहिए कि उनकी जो दूरी है इक्विलिब्रियम में, उस दूरी का क्यूब लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा और मास के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा और चार्ज के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होगा। अगर उनकी दूरी x है इक्विलिब्रियम में तो x का cube will be proportional to length, x का cube will be inversely proportional to mass, x का whole cube will be directly proportional to q square, ठीक।